Hello friends, welcome to A twenty four knowledge A official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडिया पोस्ट ऑफिस भारतीय डाक विभाग की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में और इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो नोटिफिकेशन है भारतीय डाक विभाग में, ये फ्रेंड्स आपके पोस्ट ऑफिस में स्किल्ड आर्टिशियन रिक्रूटमेंट 2024 नोटिफिकेशन के लिए जारी किया गया है, जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं ऑफलाइन और इस वैकेंसी से रिलेटेड जानकारी आपको जॉबरास्ता डॉट कॉम पर देखने को मिल जाएगी। वहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। अब बात करेंगे यहाँ पर इस वैकेंसी की डिटेल्स के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए, ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि फ्रेंड्स यहाँ पर जारी किया गया है चेन्नई पोस्ट ऑफिस के लिए, और इसके अलावा एक दूसरा नोटिफिकेशन है जो कि मुंबई के लिए जारी किया गया है। अब बात करेंगे दोनों ही नोटिफिकेशंस की। तो सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए, application form eligible Indian citizen से यहाँ पर इनवाइट किए गए हैं। यहाँ पर जो पोस्ट है आपकी ग्रुप सी की वैकेंसी रहेगी, जिसमें आपके मैकेनिक, वेल्डर, टायरमैन, टिन स्मिथ और पेंटर की वैकेंसी है। टोटल नौ पोस्ट यहाँ पर जारी की गई हैं, जिसके में फ्रेंड्स आपको कैटेगरी वाइज वैकेंसीज देखने को मिल जाती हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स जो सैलरी है वो उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये आपकी यहाँ पर रहेगी। और इसमें जो लास्ट डेट है वो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए दस आठ दी गई है, पर अब यहाँ पर ये डेट नहीं है क्योंकि इसके लिए एक ऑफिशियल दूसरा नोटिस यहाँ पर जारी किया गया है, जिसमें फ्रेंड्स कहा गया है कि आपकी जो डेट है वो अब आपकी दस आठ की बजाय पंद्रह आठ दो हज़ार चौबीस हो गई है। तो आपको जो फॉर्म है वो पंद्रह आठ दो हज़ार चौबीस तक सेंड करना होगा। इसमें फ्रेंड्स जो यहाँ पर आपकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस हैं, इसमें फ्रेंड्स बात कर लेते हैं एज लिमिट की। तो 18 से 30 साल आपका एज क्राइटेरिया रहेगा, जो कि एक सात दो हज़ार चौबीस को काउंट होगा। क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपके पास कोई एक सर्टिफिकेट होना चाहिए रेस्पेक्टिव ट्रेड में, जो कि फ्रेंड्स आपने किसी भी टेक्निकल इंस्टीट्यूशन से पास किया हो, या आपके पास आठवीं पास आउट आप हैं और आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस है तो भी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। और अगर आप मैकेनिक मोटर व्हीकल के लिए आवेदन कर रहे हैं तो आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, आपके पास H M B and L M B का। इसमें फ्रेंड जो सिलेक्शन आपका होगा, इसमें फ्रेंड्स आपसे कहा गया है सिलेक्शन होगा स्किल आर्टिशन का, जो कि फ्रेंड्स यहाँ पर क्वालिफिकेशन आप फुलफिल करते हैं। और अगर आप मैकेनिक, आप मोटर व्हीकल के लिए आवेदन कर रहे हैं और ड्राइविंग लाइसेंस अगर आपके पास है तो आपका यहाँ पर जो है ट्रेड टेस्ट लिया जाएगा। डेट एंड वेन्यू जो है टेस्ट का और जो फ्रेंड्स इसका जो सेपरेटली आपको अलग से जारी किया जाएगा। इसमें फ्रेंड्स आपको जो फॉर्मेट दिया गया है उस फॉर्मेट में ही आपको यहाँ पर आवेदन करना होगा।
इसके लिए फ्रेंड्स आपको जो सेलेक्टेड कैंडिडेट होंगे उनका जो प्रोबेशन पीरियड रहेगा वो एक साल का रहेगा। और आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर शो करने हैं, पहला है आपका एज प्रूफ, इसके बाद है आपका क्वालिफिकेशन डिटेल्स, आपका टेक्निकल क्वालिफिकेशन, ड्राइविंग लाइसेंस, आपका फ्रेंड्स कास्ट सर्टिफिकेट या ईडब्ल्यू सर्टिफिकेट या ट्रेड एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, और अगर आप ओबीसी कैंडिडेट हैं तो आपका नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नीचे आपसे कहा गया है सेपरेट एप्लीकेशन फॉर्म आपको हर एक ट्रेड के लिए भेजना है। मतलब अगर आप मल्टीपल पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आपको मल्टीपल यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई करना होगा। इसके लिए फ्रेंड्स आपको इस दिए गए एड्रेस पर आपको स्पीड पोस्ट या रजिस्टर पोस्ट के माध्यम से इसे सेंड करना है। और यहाँ पर जो ये डेट है ये आपकी फ्रेंड्स अब आपकी पंद्रह आठ दो हज़ार चौबीस हो गई है। इसमें फ्रेंड्स यहाँ पर आपसे कहा गया है जो भी डॉक्यूमेंट है वो सेल्फ अटेस्टेड होने चाहिए, सेल्फ अटेस्टेड नहीं हुए तो फ्रेंड्स आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपकी जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो क्या लगेगी, तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए हंड्रेड रुपीज़ फीस आपकी यहाँ पर लगने वाली है जो कि नॉन रिफंडेबल है, और ये आप इंडियन पोस्टल ऑर्डर आईपीओ के माध्यम से बनवाएंगे। और साथ में एग्जामिनेशन फीस चार सौ रुपये आपको यहाँ पर देनी होगी, जो कि फ्रेंड्स आपको यहाँ पर आपकी जो एग्जाम फीस है उसके अकॉर्डिंग देनी है। तो हंड्रेड रुपीज़ है एप्लीकेशन फीस, चार सौ रुपये है आपका यहाँ पर एग्जाम फीस, मतलब पाँच सौ रुपये। अगर आप यहाँ पर एस सी, एस टी या फीमेल कैंडिडेट हैं तो आपको उस कंडीशन में ये फीस पे करने की ज़रूरत आपको यहाँ पर नहीं होगी। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आपको यहाँ पर कहा गया है कि जो भी आपको इंस्ट्रक्शंस हैं वो दिए गए हैं, और उसके बाद आपको दिया गया है फॉर्मेट एप्लीकेशन फॉर्म का। ऐसे ही फ्रेंड्स अब दूसरी नोटिफिकेशन के बारे में बात कर लेते हैं, जिसमें फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए जो स्किल आर्टिशियन है इसके लिए वैकेंसी ग्रुप सी की जारी की गई है, आपके मैकेनिक पोस्ट के लिए, इलेक्ट्रीशियन पोस्ट के लिए, टायरमैन, ब्लैक स्मिथ और कारपेंटर पोस्ट के लिए। और ये आपका फ्रेंड्स चेन्नई पोस्ट ऑफिस में वैकेंसी आपकी यहाँ पर निकाली गई है। इसमें जो सैलरी है वो उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये रहेगी। लास्ट डेट इसमें तीस आठ दो हज़ार चौबीस है। प्रोबेशन पीरियड एक साल का रहेगा। अठारह से तीस साल एज क्राइटेरिया है, एक सात दो हज़ार चौबीस को काउंट होगा। रिजर्व कैंडिडेट को अपर एज में छूट यहाँ पर मिल जाती है। क्वालिफिकेशन सेम है, आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए रेस्पेक्टिव ट्रेड में या आठवीं के साथ प्लस में एक साल का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड रहेगा। और अगर आप एम बी मैकेनिक के लिए आवेदन करते हैं तो ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास हैवी मोटर व्हीकल का होना चाहिए। सिलेक्शन फ्रेंड्स सेम आपका यहाँ पर ट्रेड टेस्ट के बेसिस पर होने वाला है। और इसमें फ्रेंड्स इंस्ट्रक्शंस आपको यहाँ पर दिए गए हैं, जिसमें कहा गया है इंडियन पोस्टल ऑर्डर हंड्रेड रुपीज़ का आपको यहाँ पर पे करना है और फोर हंड्रेड रुपीज़ का आपको एग्जामिनेशन फीस के तौर पर पे करना है। कैंडिडेट बिलोंग करते हैं S C S T woman employ के तौर पर, तो फ्रेंड्स यहाँ पर एप्लीकेशन और एग्जाम फीस में आपको छूट यहाँ पर मिल जाती है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नीचे आपको यहाँ पर एप्लीकेशन के बारे में बताया गया है कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको साथ में सेंड करने होंगे। इसके बाद यहाँ पर जो आपको फॉर्म अप्लाई करना है इसमें आपको सेपरेट एनवलप सेंड करना होगा हर एक पोस्ट के लिए। और आपको फ्रेंड्स जो एनवलप है उस पर लिखना है application for the post of skill artisan in trade, किस ट्रेड में आप आवेदन कर रहे हैं, और इस एड्रेस पर आपको इसे सेंड करना होगा स्पीड पोस्ट या रजिस्टर पोस्ट के माध्यम से। और लास्ट डेट क्या है, तीस आठ दो हज़ार चौबीस।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर भी देखिए फ्रेंड्स आपको जो फॉर्मेट है वो दिया गया है स्किल आर्टिशन के लिए। तो आपको यहाँ पर सबसे पहले ट्रेड का नाम देना होगा, आपका नेम देना होगा, फोटो आपको यहाँ पर पेस्ट करनी होगी और ये आपकी सेल्फ अटेस्टेड रहेगी, मतलब क्रॉस साइन आपको करना होगा। इसके बाद किस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं, इसके बाद पेमेंट डिटेल्स हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपका देखिए जो पेमेंट डिटेल है आईपीओ या यूसीआर, आप उसकी जानकारी यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे और अगर आप एक्सेप्टेड हैं तो आप अपनी कैटेगरी यहाँ पर मेंशन करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर फादर्स नेम आपको देना है, एड्रेस देना है, मेल आईडी आपको देनी है, नेशनलिटी देनी है, डेट ऑफ बर्थ देना है। ए सात दो हज़ार चौबीस को आपका एज क्राइटेरिया कितना होगा, क्वालिफिकेशन क्या है, टेक्निकल क्वालिफिकेशन मतलब आईटीआई क्या है। इसके अलावा फ्रेंड्स आपका कोई एक्सपीरियंस है तो आप एक्सपीरियंस की जानकारी प्रोवाइड करेंगे, आपके ड्राइविंग लाइसेंस की जानकारी देनी है। इसके बाद आपको डेट, प्लेस और सिग्नेचर आपको यहाँ पर करना होगा। और इसके बाद फ्रेंड्स एस सी एस टी का या ओबीसी का जो कास्ट सर्टिफिकेट फॉर्मेट है वो आपको यहाँ पर देखिए देखने को मिल जाता है। आपको ये इसी तरह के जो फॉर्मेट है वो आपको यहाँ पर आपके पास होने चाहिए जो कि आप सेंड करेंगे। डॉक्यूमेंट की लिस्ट मैंने आपको पहले ही शो कर दी है, जो डॉक्यूमेंट आपके रिक्वायर्ड रहते हैं उनको सेल्फ अटेस्टेड करके स्पीड पोस्ट आपको करना होगा गिवन एड्रेस पर, जो कि टाइम आपको दिया गया है। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए अगर बात करें मुंबई वाले की तो यहाँ पर भी आपको फोटो लगानी है जो कि सेल्फ अटेस्टेड होगी। आपको आपका नाम देना है, फादर नेम देना है, ट्रेड का नाम देना है, आपका सेम एड्रेस देना है, mail ID, mobile number, nationality आपको सेलेक्ट करनी है, डेट ऑफ बर्थ आपको देना है और एक सात दो हज़ार चौबीस को ये काउंट कर कर मेंशन करना है। कौन सी रिजर्वेशन कैटेगरी है वो आपको देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स कोई गवर्नमेंट सर्वेंट अगर आप हैं तो आप दे सकते हैं। आपका क्वालिफिकेशन आठवीं का, आपके आईटीआई का और कोई एक्सपीरियंस है तो उसका जानकारी, ड्राइविंग लाइसेंस की जानकारी आपको देनी होगी। और इसके अलावा फ्रेंड्स कोई अदर इन्फॉर्मेशन आप देना चाहें तो दे सकते हैं। यहाँ पर भी डेट, प्लेस और सिग्नेचर आपको यहाँ पर करना होगा और उसके बाद आपको कास्ट फॉर्मेट यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये वैकेंसी है ये आपकी जारी हो गई है स्किल आर्टिशन पोस्ट के लिए। पोस्ट ऑफिस की न्यू वैकेंसी है। अगर आप इसमें आवेदन करना चाहते हैं तो आवेदन कर सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म या नोटिफिकेशन अगर आपको चेक करना है तो ये आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में जॉब रास्ता डॉट कॉम पर देखने को मिल जाएगा। वहां पर आप जाकर डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपको हमारी अपडेट पसंद आई है, आप चाहते हैं ऐसे ही रेगुलर अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो इसके लिए लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल। Thanks for watching.